सर सर एक मिनिट लगता है कुछ मिस्टेक हो गई है सर बिना बिल पे किये कुछ आ गया है सर हमें चेक करना पड़ेगा हम अहां ठीक है चेक कर लो भाई कुछ भी नहीं है हमें मैडम का पैक भी चेक करना होगा सर बस फॉर्मालिटी है सर सर इसी बेक में कुछ है एक बार चेक करकर देखता हूं सर प्लीज आये सर आओ यह आपके बेक में कैसे आया है पता नहीं अंजाने में गिर गया होगा सर ऐसे कैसे अंजाने में गिर गया बैक को चेंज से बंद किया गया है जान बूचकर अंदर डाला गया अरे सर आप तो ऐसे बोल जैसे हम चोर है आजकल चोर ऐसे डिसेंट कपड़े पहन कराते हैं सर ऐसा की बोल रहा हो पैसों की बात नहीं है सर चेक करते समाएं आपके बैक से निकला तो आपने चोरी की है आप इसे द्यान रखिएगा ठीक है प्रिया चलो चलते हैं विकारी की आउलाद प्रिया आप तमीस से बात कीजिए तुम्हें पूल रही हो इसने मुझे चोर कहां प्रिया क्या हुआ तुम्हें यह देख देख कम ने ले इतने पैसे तुने इक जिंदिकी में कभी देखे है क्या मैं चोरी करदे यह ले लग ले अंजाने में बोल दिया बोल दिया उसने अंजाने में ठीक है आप गुस्ता क्यों कर रही है अगुस्ता हमें भी आ सकता है या विप्रिया शॉरी भाई प्रिय से क्यों कोली नहीं है इस तुम्हें नहीं है जोने चोरी किया है और ऊपर से मुझे ती गंटी गलिया दे रहे है कि यह एक चे लो यह सब जोड़ुए सब दजा रहा है यह चे टाइमान जारेकं शु प्रिया को आए प्रिया प्रिया पापा आए है आओ चल कर मिलते हैं मैंने ही आ रही इतने दिनों के बाद आया ना प्रिया मिलें के तो अच्छा लगेगा तुम ही मिल लो हमेशा तो इस टाइम पर घर पर होते हैं देखो वह आ गए अरे तुम दोनों कहां चले गए थे वह हम शॉपने चले गए थे अब जाकर आपका गुस्सा कम हुआ है क्या मैं अभी भी गुस्से में हूँ वो तो दिखी रहा है पापा आप बहुत गुस्से में हो है ठीक है यह लाड़ी है बाला है रियली मिस्टेस पेटा मेटू पापा मेटू ठीक है चलिए घर चलते हैं मैं सरब तुमसे ही मिलने आया था पापा आप हमारे घर आएंगे सोचकर प्रिया इंतिजार कर रही है नौ मुझे उससे मिलने की कोई इच्छा नहीं छोड़िए न बच्चे हैं अन्जाने में सब कुछ हुआ आपको उससे माफ कर देना चाहिए आप उससे नहीं जानती ह प्लीज दुम दुनों बैट कर बात कीजिए मैं जाकर प्रिया से मिलकर आती हूँ तुम्हारे ससुर जी हमारे घर पर आयो हैं तुम यहां क्या कर रही हो रहने दो मां वो मुझसे नाराज हैं उनका मुझसे मिलने का मन होता तो यहां मिलने आते हैं ठीक है जाने दो वो बड़े हैं क्या हुआ जो नाराज हो गए लेकिन तुम दोनों को उनसे माफिय मांगनी चाहिए नहीं माँ वो मुझे से जब भी मिलते हैं ऐसा कुछ बोल देते हैं जिससे मुझे दुख होता है वैसे प्रॉब्लम क्या है मुझे तो बताओ मैं जाकर उनसे बात करती हूं आप छोड़िये जाने दीजिए ठीक है लेकिन बताओ जाने दीजिए ना प्रिया मेरे बेटे की युएस चले जाने के बाद वो मुझे छोड़कर बहुत दूर चला गया है सोचकर मैं कही बार दुखी हुई हूँ लेकिन तुम लोगों के आने के बाद मेरा सारा दुख खत्म हो गया तुम मुझे क्या मानती हो मुझे पता नहीं लेकिन मैं तो तु बाला मैंने तुम्हारे लिए बड़े बड़े घर के लड़कियां देख रखी थी बट तुमने कहा कि तुम एक लड़की से प्यार करते हो मान गया मेरे सारे सपने तूट गए मैंने उस लड़की के परिवार से मिलने के बाद की तो तुमने कहा कि वो अनात है पपा वो ब मैं तुम्हारा बाप हूँ, सब कुछ ऐसे ही नहीं छोड़ सकता मैं, इसलिए उस लड़की के बारे में, उसके परिवार के बारे में थोड़ी चान बीन की मैंने, बाला, उसकी मा की तरह अगर उसे भी कुछ हो गया तो, तुम क्या करो के बेटा, ऐसा कुछ नहीं होगा पा प्लीज अंडरस्टैंड में मेरी बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है, मेरे ममी पापा ने लव मैरिज की थी, उनकी दुनिया बहुत खुशाल थी, लेकिन वो बहुत दिन नहीं चला, उनकी प्रेग्नेंसी के बाद, वो थोड़ा-थोड़ा बदलने लगी थी, वो भागल होने लगी थी, खिल-खिलाती जो किसी को सुनाई नहीं देती थी, जैसे जैसे दिन गुजरते गए, भागलपन बढ़ता गया, लोगों ने कहा, उनकी प्रेग्नेंसी ही इन सब का कारण है, बच्चा गिराने की भी कोशिश की, लेकिन मेरी मा नहीं मानी, सब ने भगवान से बहुत प्रातना की, लेकिन कोई फरक नहीं पड़ा, डिलिवरी डेट भी नस्दीक आने लगी, तो वो और भी पागल हो गया, कोई नस्दीक नहीं आता था उनके, आखिर में मेरे पापा भी मा को छोड़कर चले गए, मैं पैदा हुई, और मेरी मा मर गई, कुछ दिन तो मेरे रिष्टेदारों ने म पागल हो जाओगी, इस बात से तुम्हारी ससुर्जी डर रहे हैं, यह भी एक वजा है, तो दूसरी वज़ा क्या है, मैं, मैं बहुत कॉम्प्लिकेशन्स के साथ पैदा हुई थी, यह बात मजे बड़े होने के बाद पता चली, कैसे कॉम्प्लिकेशन्स, मेरे बच्चे क देली में प्रोबलम है, वो ठीक से फॉर्म नहीं होई है, मैं कभी, मैं कभी मा नहीं बन सकती, मैं बच्चे पैदा नहीं कर सकती, इसका दुख मनाओं, या फिर मेरे मा की तरह पागल नहीं होंगी, इस बात की खुशिमनाओं समझ नहीं आता, यह, रोना मत, रोना मत, रोना मत, बिठा, चुट हो, जाओ, आपको, तुम्हारे पापा से मझे मिलना चाहिए था, आपको, उस दुखान पर मैंने ऐसा बेहव कियों किया मझे नहीं, आपको, पर मुझे वैसे नहीं करना चाहिए था, खल मैं बहां जाकर उनसे सौरी कहतोंगी, तुम बहुत परिशान हो गए थे, मैंने देखा था, आपको, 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 तुम्हें मुझे सौरी बोलने की ज़रूरत नहीं है प्रिया, मैं जानते हूँ, आपको, पुम्हें लुटी कि मैं आखके लगा हुआ कर दो ही उब मैं उड़गों मॉअ यहां क्या कर रही हो मा तुमसे मिलने का मन किया यह क्या तुम परिशान क्यों लग रही हो उसने मुझे चोर कहा किसने कहा ऐसा सब कहते हैं तुमने चोरी की थी क्या अच्छे तरह मुझे सोच कर बताओ नहीं चोरी नहींगी एक बार सोच कर देखो परिया किसने चोरेगी मुझसे वो रंग चोराय बेना नहीं रहा गया कैसा लगा था चोरी करते समय उस समय अंदर एक बिजली सी दौड रही थी ठीक है आओ मैं तुम्हें एक जगा लेकर चलती हूं अपनी डारी मैं अपने एक जगा के बारे में लिखा है वही है क्या कहा है वो जगा यही है कि मुझे नहीं दिख रही अपने आखें बंद करो क्या सच में तुम्हें उस जगा पर चलना है जगा पर चलना है क्या है कर दो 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 अज जज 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 उनाओ कर दो जज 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 जजा है कौन है यह सब यहां क्या कर रहे हैं यह सब मेरी तरह हैं इन्हें भी बानकर रखा करते थे और अकेला छोड़ दिया करते थे जो भी हुआ वो इन्हें कुछ याद नहीं बस इसी जगह ने इनको खुशी और शांती दी है यहां रहना इन्हें बहुत पसंद है इस ते यहां से कोई भी वापस नहीं जाना चाहता और बस इसी लिए मैं भी यही रह गई झाल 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 तुम भी शांती से आखिर तक यहां पर रह सकते हो प्रिया तुम सपना नहीं देख रही हो यह जगह सच में है हुआ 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 है बाला कल मैंने एक सपना देखा बहुत बड़ा जंगल था मैं उसमें चली जा रही थी मां भी साथ थी वहां बहुत सारी लेडीज थी पर सबकी सब फॉर्रणर्स थी बीच में एक लेक भी था उसके उपर एक पेड़ हवा में तै रहा था मैंने आज तक ऐसी जगा कभी नहीं देखी एक मिनिट के लिए वो सपना था यह सच था यही समझ नहीं आ रहा था मुझे मेरी मां के अलावा वहां सब कुछ नहीं मैं ऐसा लग रहा था बहुत रियल लग रहा था लेकिन कि अधिक मैं अकेली बुली जा रही हो तुम बस सो रहे हो तो तो तुम ऐसा करोगी क्या मेरे साथ हां मैं करूंगी प्रिया मैं कल राट ठीक से नहीं सौया मुझे परिशान मत करो उठो जाओ सै क्वे要'm जान जौड़ी नहीं को lasting it मैंने नहीं आ अप नीसे गर गए श्बदेखर तब मुझस पर चिलाते रहता में मैंने कहा नहीं किया नहीं किया सुबासे इत्ना काम करुए में दि हिंकिन क्ष्टो बस वहीु जा रहा है इस खार में सब का मुझे अकेले करना पड़ता है थोड़ी सी हेल्फ कर देगा तो क्या जाएगा उसका जब देगा तब काम-काम-काम कहकर प्रिया अगर मैं वहाँ आए तो बहुत बुरा होगा याद रखना एई मैंने कहा ना मैंने कुछ नहीं किया लगर मैंने कहा ट Ci अे नहीं है कली थे अपिंग तरही दोती होग बाला बाला तुम्हें कोई आवा सुनाई दी क्या तुम्हें भी सुनाई दिया ग्या जैसे कोई नीचे गिरा हो नहीं देवी कुछ भी नीचे नहीं गिरा तुम सोचा सुने नीचे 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 न माजी आप कब आई क्या हो आतुमी तनी डरी हुई क्यों हो कुछ नहीं मैं कुछ सोच रही थी क्या हुआ मा आपकी आखे नम क्यों है वो क्या है न प्रिया मैंने एक प्यारी सोना नाम की मचली पाली हुई थी वो गायब हो गई है वो मचली सोना मर गई है मैंने कहा वो गायब हो गई है और तुम बर गई इसा क्यों क्या रही हो हुँ आपने कहा गायब हो गई सोरी क्या हुआ तुम ऐसे क्यों खड़ी हो कुछ नहीं मैंने उसे बहुत प्यार से पाला था तुमने जो लिपस्टिक लगा रखी है उसे देखकर मुझे मेरे सोना की आदा रही है लिपस्टिक मैंने तो कोई लिपस्टिक नहीं लगाई क्या हो अप्रिया उसमें क्या ढून रही हो रात को ठीक से सोई थी ना क्या है प्रिया तुम रूम पर आई थी तो मैंने ठीक से ध्यान नहीं दिया तुमने लिपस्टिक लगा रखी थी क्या दुकान पर देखी थी उसी कलर की लग रही थी कि लिप्स्टिक मैंने तो नहीं लगाई दीन में दिखा था तो जाने दो तुम किसी सपने के बारे में बात कर रही थी हाँ सपना वह मैं ऐसे ही बोल रही थी आज कल मेरी बातों पर ध्यान नहीं देते ना इसलिए चेक कर रही थी मैं जूटी झाल ऑज कर दो प्याँ दो प्याए झाल पर बारे में घपार को तो में पड़को तो कि बिना बोले क्यों चली गई थी पूरे अपार्टमेंट में मैं तुम्हें ढूंड रहा था कि मैं लिखकर गई थी नहां कहां जा रही हूं क्या बात है अचानक तो मंदर चली गई कुछ नहीं बस ऐसे ही चली गई नहीं तुम काफी दिनों से अजीब सी रहने लगी हो मुझे कोई बात बताती ही नहीं हो बोलो ना मुझे बताने में क्या है ऐसा कुछ नहीं है नजर मिला कर बात भी नहीं कर रही हो मुझे कुछ नहीं हुआ है मैं होश में हूँ ठीक है इतना अफास क्यों चला रहे हो थोड़ा अराम से चलाओ प्रेक नहीं लग रहे हैं सच में ने कुछ नहीं किया प्रेक सच में नहीं लग रहे हैं कि अब देखो तब बजाग सुचता है तुम्हें कितना डर गई थी मैं रधा जाओ चोटी सी बात पर डर रही हो ठीक है चलो कई शॉपिंग पर चलते हैं प्रिये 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 प्रिया क्या हूँ चलो प्रिया बात मत करो बाहर चलते हैं चलो बाहर क्यों चलना है वहां पर क्या है प्रिया हाँ तुम्हें वहां कुछ नहीं दिख रहा है क्या है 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 मचाओ भाला प्रिया बाला मर्चाया प्रिया मैं देखाओ तुम्हें इतना डर्रिया तो मैं क्या सच में वहां कुछ दिखाए नहीं दे रहा है कि बड़ा साप साप सफेद रंगा कि हुँ कि अधर गए ना हमेशा तुम ही मुझे डराते रहते थे ना तो इस बार मैंने तुम्हारे साथ मजा किया मजा किया था मैं तो सोच रहता है महां सच में कुछ है जब तुम मजा करते तो मैं भी डर जाती हूं ऐसे ही चलो जाओ कि इस ज्वर चाहाँ बठे टाराम मुझेटो है कि भी फालाँ जब सड की है कि युवक, व युवक, वुवक.. झाल, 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 झाल. मुझे भी सांप दिख रहा है, कहाँ? मैंने तो मजाग किया था, तुम मेरा मजा कुड़ा रहो ना? क्या सच है और क्या जूट? कुछ समझ नहीं आ रहा है. तुम्हारी तरह मुझ में भी कई बदलावाय थे, वो जानकर ही तुम्हारे पापा मुझे छोड़ कर चले गए. बाला इसा नहीं है? वो तो मैं जानते ही हूं, मा की बाते नहीं मानोगी, तुम मेरे साथ रहो, इसते मैं तुम्हां. प्रिया, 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 देखो मुझे, प्रिया, तुम बहुत गहरी नीन में हूं. उसके बाते मत मानो प्रिया तुम नीद में हो प्रिया यह सपना नहीं है तुम्हें यही आना है यही आना है प्रिया तुम मुझे सुन रही हो प्रिया प्रिया उठो प्रिया यहां देखो तुमने मेरी बात नहीं मानी तुम्हें बहुत परिशानी होगी प्रिया प्रिया द हम यहां कैसे हैं कुछ नहीं हुआ है चलो घर चलते हैं नहीं हम यहां कैसे हैं कब यहां प्रिया देखो यहां बात मत करो घर जाकर बात करते हैं चलो अचानक नीन से उठकर देखा तो तुम मुझे नहीं देखी और जब मैं ढूंडने निकला तो तुम अके लिए बात करती हुई जा रही थी नहीं तुम जूट बोल रहे हुँ मैं क्यों जूट बूनने लगा तुम अपने कपड़ों को तो देखो सीधर बेड से उठकर आ गई हो भाला तुम मुझे छोड़कर नहीं जाओगे ना प्रॉमिस करो प्रिया प्रॉमिस करो गया नहीं प्रॉमिस स्टोरॉम का कबर्ड कुछ तेनों से बंध है जानते हो क्यों बंध है प्रॉमिस उस दिन लिप्स्टिक चोड़ी करते पकड़ी गई थी और अकले दिन उसी शौप से जाकर दूसरी लिप्स्टिक चोड़ी की इस रंग को देख लूँ तो उससे अपना बना लूँ ऐसा लगता है यह सब कबसे हो रहा है मेरे साथ क्या कबसे हो रहा है मुझे कुछ नहीं पता अच्छानक होश आता है तो मैं किसी नई जगा पर होती हूँ मैं वहाँ कहसे पहुंची यह नहीं पता उस दिन उस दिन सच में मैंने वहाँ पर साब देखा था मुझे दिखा था लेकिन तुम्हें नहीं दिखा मुझे सुना ही देता है लेकिन बागियों को सुना ही नहीं देता मेरे मां के तरह मैं अभी पागल हो रही हूँ प्रिया तुम रो मत प्रिया कुछ नहीं होगा तुम्हें प्रिया तुम्हें कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा तुम अपनी मां की बारे में सूच रही हो ना इसलिए तुम्हेरे साथ ऐसा हो रहा है बहुत कंफ्यूज हो चुकी हो कुछ नहीं हुआ है तुम मझे जूट भोलोगे तुम मझे पता चलेगा कुछ दिनों से तुम मझे नोटिस भी कर रहे हो पर मुझे डर था तुम से कहोंगे तुम छोड़ दूगे मुझे तुम ऐसा लगता है कि मैं तुम्हें छोड़ कर चला जोँगा प्रिया, तुम्हें याद है ना, जिस दिन हम तोनों पहली बार मिले थे वो दिन, याद है ना प्रिया, उस दिन बहुत से बादला गए थे, जैसे बारिश होने वाली हो, लेकिन बारिश नहीं हुई, बस हवा चल रही थे, और तब कुछ तो मेरे उपर गिरा था, अगर वो नहीं गिरता तो मैं तुम्हें देख भी नहीं पता, और जब गौर से देखा, तो तुम खड़ी थी, एक मिनट के लिए मैं ऐसी खड़ा रहा, पहली नजर का प्यार, तब तक मुझे उस पर भरूसा ही नहीं था, तुमसे पहले भी मिलकर बात कर चुका हूँ वैसा एहसास, उस हवा और बादलों के बेच तुम मुझे एक परी जैसी लगी, उसे मैं भूल नहीं सकता, मेरे दिल में समंदर की लहरा उठी थी, उस समय तुमसे बात करने आया तो कैसा लग रहा था पता है, कैसे एक लड़की को देखते ही प्यार का ही जहार कर दो, मेरी एक आशा थी, कि तुम्हें भी तब वैसा ही लगा होगा, वापस जाने के बारे में सोचा था, तब तुम्हारे कदमों की आहट हुई, तुम भी मुझे देखने चलिया आई थी, तुम्हें देखकर कई दिनों से जिसे ढूंट रहा था वो चीज, मिल गई हो ऐसा लगा था, मुझे तुम्हें तुम्हें आँखों में दिखा था, कब तुम्हें भी ऐसा ही लगा होगा सूचकर, तुम्हें चूने का मन किया, तुम्हें खुद अपना हाथ बढ़ाया, जिस समय मैंने तुम्हें चुआ था, उस पल मैं सब कुछ समझ गया था, और तब मैंने फैसला किया, कि तुम्हें अपनी बाहों में भर कर देखता रहूं, तब मैंने फैसला किया कि तुमसे दूर एक पल के लिए भी नहीं चाहूंगा. कर शुरुürब तरस अ कोlooking को शीक भी बना काब भुद जी करे बाहो में दू जी करेवा हुमे लusu 무슨 में दू तेर में दू रू कुरो जाजबात को को ऑन्हें हन्हें को हुआ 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 है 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 हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुप पुपट ह leveling प्रिया प्रिया वहां क्यों खड़ी हो मेरे पास आओ इस दुन्या में खुश रह सकते हैं वहां तुम्हारा कौन है यहां प्रिया प्रिया तुम अपनी मा के साथ खुश रह सकती हो आओ आओ इस खिड़की को पार करके आजाओ प्रिया तुम आखिर तक यहीं पर खुश रहोगी आओ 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 प्रिया प्रिया आजाओ प्रिया आओ नहीं यह सच नहीं है मैं नहीं आओंगी मेरे लिए बाला है मैं उसे चोड़कर नहीं आ सकती मुझे मेरी मां नहीं चाहिए प्रिया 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 तरवास खोलो प्रिया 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 क्या हुआ प्रिया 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 वहां पर क्या है प्रिया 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 मुझे देखो ना प्रिया क्या हुआ प्रिया एसे क्यों बैठी हुई यह यह क्या है क्यों निकल रहा है हुँ.. हुँ.. हुआ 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 है कि इस दुनिया में तुम खो गए जाग जाग हो गई देरी क्यों ऐसे तुम हो गए तुम तो से चंचे सबसे मौट से बड़ा डर क्या होता है तुम्हें पता है मेरे मरनी के बाद ये दुनिया तो मुझे जलाकर जले जाएगी तुम अपने पापा की बताई लड़की से शादी करके खुश रहोगे और सब मुझे भूल जाएंगे मैं तुम्हें भूल जाओंगा ये सुच रही हो तुम किसी और से शादी कर लोगे तो मैं तुम्हें गलत नहीं समझूंगी थैंक्स प्रिया थैंक्स अरे बबरे ये तो आ गया अरे यार गया सब गया यह आ गया सोचो सोचो अब क्या करेगा बाला सोचो अब क्या होगा कुछ तो करना ही होगा कुछ तो करना होगा क्या हुआ है California बेर बचाना होगा बलीज मेरी कुछ help करो प्रीयस में जा कर छुप जाता हूं उसने पूछा तो नहीं कह देना ठीक है ठीक है अब सोन आया है कियों छुप रहे हो वो एक वह सब बताने का भी टाइम नहीं तुम जा कर दरवासा गोलो मैं छुप जाता हूं प्रियाओ ! प्रिया ! प्रिया क्या कर रही हो प्रिया अंदर अंदर कोई है अंदर अंदर इजर हँ मुझ अंदर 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 आप भू प्रिया प्रिया कोई भी तो नहीं है यहाँ पर प्रिया किसी देख रहे हो कोई भी तो नहीं है प्रिया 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 उटो उटो प्रिया प्रिया आके कोलो प्रिया प्रिया क्या हुआ प्रिया प्रिया क्या हुआ क्या डूंड़रियो प्रिया हाँ मचा जोड़कर भी मचाना प्रिया मैं कहीं नहीं जाओंगा तुम डरो मत नहीं कहीं मचाना बला मैं तो तुम्हारा इफोन उठा रहा था नहीं कहीं मचा अग्या तुम खोदी उठाओ हेलो प्रिया मैंने बात तो कर लिया है कोई प्रॉब्लम नहीं है और डरने के भी कोई बात नहीं है मैं थोड़ी दर में प्रिया कौन है तुम मैं हूँ प्रिया बाला वो नहीं है मैं हूँ बाला मैं भी बाला हुँ बाला मैं हूँ तुम्हार त्यार डर गई ना जब देखो हमेशा भाय भाय करके डराती रहती थी इसलिए अब मैंने डरा दिया बहुत बड़ा जंगल था मैं चलती जा रही थी वह बहुत सारी लेडिस थी हां सब फॉरेनर्स थी मैंने ऐसा कभी नहीं देखा है मैं अकेली बोले जा रही हूं वहां खड़े बत रहो यहां आ जाओ बाला वहां खड़े बत रहो कह रही हूं ना एक के साथ रहने के बचा है हम सभी के साथ रह सकती हो मजा आएगा मुझे जोड़कर कही मज़ जाना बना मेरे साथ ही रह बना मुझे तुम्हारे पापस हमेला जुए था सॉरी सिक्यर्टी वाले से जगड़ा नहीं करना था मैंने तो बस मजा किया था अब तुम मेरा मजा डूड़ा रहे है अपी बर्थ डेट अब अधिक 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 हाए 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 मुझे से बात कर रहे हो ना हां भाई तुम से बात कर रहा हूं हम अक्सर ऐसे मिली जाते हैं ना मेरा पीछा कर रहे हो गया मैं तुम्हारा पीछा क्यों करूंगा वो क्या है मेरे पापा ऐसी हरकते अक्सर करते रहते हैं इसलिए पूछ लिया तुम्हारे पापा लॉयर है ना हाँ मेरे पापा लॉयर है या आपको कैसे बता है तुम्हीने तुम्हारा पीछा क्यों कर रहे मैं तुम्हारा पीछा नहीं कर रहा है तुम्हीं सॉटो में बैट हो गए मुझे क्या पता था मुझे इस कोइंसिडेंट में वहरोसा नहीं है हम ऐसे अक्सर मिलते हैं तो उसकी कोई न कोई वज़ा होगी कैसी वज़ा पता नहीं आपको घर आ गया है हम दुबारा मिलेंगा बाइ, सीयो बाला, बाइ प्रिया, प्रिया, प्रिया प्रिया, कहा हो तुम प्रिया, प्रिया, यह क्या हुआ है तुम्हें प्रिया, प्रिया इस तरह यहां से तुम मझे चू नहीं सकते तुम मझे चू नहीं सकते तुम मझे चू नहीं सकते तुम मज़े चूँ नहीं सकते प्रियो बाला प्रियो लगता है फ्यूज चला गया है मैं जाकर टॉच लेकर आती हूं ने उसकी ज़रूत नहीं है इस घर में भूच जैसा कुछ नहीं है सब कुछ ठीक है अच्छा फिर अच्छानक से वो साड़ी सिंदूर और अंगुठी कहां से आ गई हgenommen वो सब जो तुम्हारे घर पर काम करते हैं उनका हो सकता है अरे नहीं मैं और मेरे हजबन के लावा और कोई नहीं रहता है अगर फिर बी कोई शक्छ हो तो मंदिर के पुजारी से कहके पीतल की प्लेट मांगना वो पूजा करके प्लेट तुमें दे देंगे उससे लेकर घ प्रेट को लाकर गाड़ दूंगी तो कोई भूत नहीं आएगा ना कव अभी आने से डरेगा इस घर में भूत प्रेट नहीं है यहीं कह रहे हो ना हाँ यहीं मेरे हस्बंड है ओ नमस्तर सर वहां जाके सब कुछ चूप के देखा और ढूंड़ा भी तो तुम्हें कैसे पता सकता हूं अच्छा और उसके अला हुआ आपने सुना होगा कि बिल्यों और कुटों को भूत दिखाए देते हैं उसी तरह मुझे भी आत्माय दिखाए देती हैं तुम इंसान की प्रेदैश हो या किसी जनवर की यह क्या कह रहे हैं तुम पागलों जैसी बात मत करो तुम जैसे इंसानों को देखकर ही इन जैसे लोग उन्हें बेवकूफ बनाते हैं ऐसे लोगों को तो बीच सड़क पर खड़ा करके पथर से मारना चाहिए भगवान है और वो तुम्हारी जिंदगी बना देंगे सब कुछ ठीक हो जाएगा ऐसा कहकर तुम मासूम लोगों को ब पशएबदा फाकर कर अपसें आपको क्यों भगवान पर विश्वास नहीं क्या मैं जान सकता हूं तुम यह कैसे कैसकते हो कि भगवान है इस दुनिया को देखो जितने अन्याय हो रहे हैं उसे देखो तुम्हें लगता है भगवान है अगर हम गलती करें कोई पूछने वला नहीं भगवान पर भरोसा ना करके अन्याय करने वालों के वज़े से ही यह दुनिया ऐसी है तुम मुझे गलत बोल रहे हो गलत करो तो तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा इसलिए आप अपनी वाइफ के गरहाजरी में घर पे अपने आफिस में काम करनवारी लड़की को लाकर जुआय करते हैं सही कहा ना और वो बाल आपके असिस्टेंट जूली का है बोलना भूल गया यह टेवल इसलिए टूट गया क्योंकि आप और आपकी साली इस पर एकसाथ बैट गया थे और वो बैचारी इन सबसे अंजान आपकी वाइफ बाल और अंग उठी देकर घर में भूत है समझ बैटी है सब्सक्राइब आप मेरे हस्बंड की बातों का बुरा मत मानिये यह थोड़ा तिखा जरूर बोलते लेकिन दिल के बहुत अच्छे हैं अरे मैंने किसी बात का बुरा नहीं माना यह लीजिए थैंक यू चलता हूं सर चलता हूं मैं यहीं रुप जाती हूं मेरा वहां कोई नहीं है मैं सब कुछ भूलना जाती हूं इन सब की तरह मैं भी यहीं रहना जाती हूं क्यों नहीं मैं यहीं रुप जाओंगी मैं वापस नहीं जाओंगी वापस नहीं जाओंगी मैं यहीं रुप जाओंगी मैं वापस नहीं जाओंगी जाओंगी मैं किसी दुनिया की बारे में कह रही थी ना, बताओ मुझे वो कैसी दुनिया है और कहा है तुम्हारी माँ वहाँ पर है वो बुलाती है, ऐसा कह रही थी ना लेकिन तुम वहाँ क्यों जाना चाहती हो बोलो प्रिया बाला, यह तुम्हारी जिन्दगी है बैटा कोई मजाक नहीं पापा मैं उसे नहीं छोड़ सकता पापा उसका सब कुछ मैं ही हूँ उसके जिन्दगी का सहारा हूँ मैं अगर उससे छोड़ दूँगा तो मेरे जीने का भी कोई मतलब नहीं रहेगा अच्छा, क्या अब भी तुम पिंक कलर को देखती हो तो कुछ होता है उपर देखो, पिंक लाइट उससे देखकर तुम्हें कुछ मैसूस हो रहा है एक पती के नाते एक सोशल वर्कर के नाते एक इंसान के नाते भी मैं हार चाहूँगा पापा ऐसे चुप रहने से कुछ नहीं होगा प्रिया से सम्धिंग प्रिया यहां देखो, तुम्हारी मा के साथ जो भी वह वो अलग बात थी तुम्हारे साथ ऐसा होगा यह जरूरी नहीं है ट्रस्ट मी प्रिया, इस जस्योर इमाजनेशन एक बेटे की तरह तुम कब के हार चुके हो बेटा पापा, पापा रुकिये पापा वह बेल साथ झाल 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 आंटी, क्या हुआ? इतनी डरीवी क्यों लग रही हो? प्रिया, वो उपर यहाइए रहाएटी, उसे यहाँ से ले जाओ, अ, अ, आउटी, नौ बाला, आम रहली स्सूरी, वो, वो कुई और ही, हे, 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 हे। वो, आज्या दिवो, कुई और ही, ह्ङ तर्पना गो। आइ réponse है। याश्ट आ इतनी है। स मर्दा नहीं वो, श्याव प्रिया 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 प्रिय झालाउ किया है। प्रेचत कर वहा हुआयाँ प्रेचत कर दो थालाउ कर दो प्रेचत करदा प्रेचत क्या कर दो झाल झाल हाग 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 तथ प्लिव यह तरस्ट हाग यह हाग हाग यह जाद एटिव एटõ पादिव भुव कि अब इसके कोशिश कर रहे हैं गाडी का दरवा इसके लिए लेखें जा रहे हैं डिखने रहा क्या मैं हूँ लायर रागवांड मुझे आपने फोन किया था सर आखो यहाँ वे क्या हुआ सर यहाँ की गाड़ी है ना गाड़ी तो मेरी है लेकिन हुआ क्या यह आपने कार क्यों हुआ क्या सर थोड़ा वेट कीजिया सर प्लीज लेट में इंसाइड हुआ क्या मुझे देखना है काम चल रहा है चलो सब पीछे आटो पीछे आटो यहां कोई मुवी चल लिए हैं कि अ हैँ बादार से ही अब है और तो अब है कि अधा कि और दो अंधान्य मुझे चाने दीजास सब बुझे चांटेज़ है तो का एक प्रोसीजर होता है आप भी लॉयर है समझे मैं यूज नॉयर हूं पर भी एक बाप भी हो सर जाने दीजा सर आप भगा नहींचा सकते सी ज़ग बें सर चलिया, दिघ्थलिया, सराहिए, सरी चलिया आपका बिटा है, जिन्दा है आपका बिटा है कर दो हुआ है बुबनीब नामस्ते, सरू है एंड्रिया आगे तुम मैंने ध्यानी ने दिया गिमी और हैंड क्या हो तुम्हें उदास से लग रहे हो को से कुछ दिन्व से तुम सोच में डूबे हुए हो मुझे कुछ बताते नहीं क्या बात है कि ऐसा कुछ नहीं है मैं बिल्कुल ठीख हो हैं है ndr ॕ के अएंड्रिया एंड्रिया के बताता हूं है कि इस दिनों से कुछ बाते हैं, जिसे मैं महसूस कर रहा हूँ, आज भी मैंने कुछ ऐसा ही अजीब महसूस किया, उसे छूने के बाद मुझसे कुछ महसूस ही नहीं किया गया, आज सक तेरे साथ ऐसा कभी नहीं होगा, मौसम उससे कुछ कह रहा था, लगता है चल्दी कुछ बड़ी घटना घटने वाली है, अच्छी या बुरी, मुझसे नहीं पता, हाई सुलेमन, हाई फादर, हाई यू, अपनी वाइब से बाते कर रहे हो क्या है, हाँ फादर, एंड्रिया से भी बात कर रहा हूं, हाँ, हाँ, ओके, एंड्रिया आपको हाई बोल रही है फादर, हाई, ओके, ओके, कह रहे हो, थैंक्स फादर, बाई, यू सी अंड्रिया, मैंने चो कुछ भी का उसे लिए का टेंशन मत लेना वो कोई बड़ी बात नहीं है, okay? बाला बैठो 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 प्लीज लेट जाओ स्ट्रेद मत लो प्लीज क्या हुआ था पापा मुझे गाओ कैसे लगा वो सब बाद में बताऊंगा पहले तुम रेस्ट करो मैं जा कर डाक्टर को बलाता हूं पापा यह सब कैसे हुआ प्रिया कहा है पापा प्रिया कहा है बाला तुम मेरी कार ले गए थे वो एक ट्रक से टकरा गए थी वेटा एक बड़ा एक्सिडेंट था पुलिस के फोन करने पर मैं वहां पहुंचा था वहां जाकर देखा तो तुम्हारी कार चूर-चूर हो गए थी ले प्रिया प्रिया वहां नहीं थी बेटा प्रिया प्रिया तो कार में मेरे साथ ही थी पापा नहीं बेटा वहां पी लोगों ने कहा कि उन्होंने सिर्फ तुम्हें ही देखा था बट वो सब रहने दो तुम अभी लेट जाओ प्लीज लेट जा पाला बाला क्या हुआ बेटा क्या सोच रहे हो तुम कार की चावी दीजे पापा कार की चावी लेकिन क्यों प्लीज पापा कार की चावी दीजे मुझे बाला दिस रिडिकुलस तुम्हें इतनी चोट लगी है तुम्हें रेस्ट करना चाहिए ऐसा डॉक्टर का कहना है और तुम कार की आपको भी मांग रहां तुम्होंरे साथ एतना कुछ हुआ वो तुम्हें देखने भी आई तुम्हारे साथ क्या हुआ उसने लेकिन तुम इतनी तकलिफ के बाद प्रिया प्रिया चिला रहा हो और अब incoming अब किया है अधंね पलीज पपा कि अ हाओ मैंने उसे मार दिया मेरी रास्ते का सबसे बड़ा काटा मैंने निकाल दिया तुमने जैसा कहा था मैंने वैसा ही किया था लेकिन वो बच गया कैसे बच गया मुझे नहीं पता अब हमें कोई और रास्ता अपनाना होगा अब तुम ही बताओ मुझे आगे क्या करना है वो प्रिया को ढूंगते हुए यहां जरूर आएगा मेरी प्रिया का है अब अब इस तुम को अब आएगा वो अब गया हुए मैंने सोचा था वो वही मर जाएगा तुम दूसरे शरीर में हो तो क्या हुआ और इस शरीर को वर्दान प्राप्थ है तुम बले ही शरीर में हो लेकिन इस शरीर पर उसका ज्यादा अधिकार है तो तुमें उससे नहीं उछना है क्या वो मुझसे भी ज्यादा बलशाली है वो दुनर इस संट से पहले साथ जन्मों से पति-पति रह चुके हैं उन दोनों का जन्मों जन्म का नाता है हर जन्म में उनका ये बंदन उन्हें वर्दान में मिलता है इसलिए वो हर जन्म में मिल जाते हैं तुम क्या कहना चाते हो जब ऐसी दो जाने मिली हुई हो तो उनकी शक्ती बहुत स्यादा होती है उसे आंगने की कुशिश मुद करना मैं उसके सिर को अलग करके उसको जान से मार तूँगी तब पता चलेगा मैं कौन हूँ तुम यहां किस काम से आयो उसे मत भूलो उसको मारने नहीं तुम यहां जिस काम ते यायो वो कान करो क्या करना है वो तुम मुझे मत बताओ पहले भी जब वो अपनी मां के बेट में थी तब भी उसे मार माच रहा लेकिन वो नहीं मर पाई अगर इस बार तुम हार गए तो मुझे ख़़ सामने आना पड़ेगा तुम ही क्या लगता है मैं हार जाओंगी तुम है और इस दुनिया को मैं कल दिखाऊंगी की मैं कौन हूँ अरे जंदी चलो ना इसे बैठे नहीं या तुम बहुत मेंगा शॉपिंगा अरे भीया जंदी तो रो सबसे कड़े हैं लो सब्सक्राइब कर दीजिए सब्सक्राइब कर देंगे तो मिल जाएंगे सब्सक्राइब कंपनी यूज के लिए सर कस्टमर को दिखाने के लिए नहीं सब्सक्राइब कर दीजिए सर सेक्यरोटी को मत बुला है वो लिप्स्टिक चुराने वाली आपकी पत्नी है ना सर वो उस दिन तो गलती से हो गया था उस दिन आप साथ में आये थे सर उसके बाद वो लिप्स्टेक स्पून कई आपको पता भी है कितनी बार उनको मैंने बाहर भगाया लगता है वो पागल हो चुकी है उन्हें पागल खाने ले जाए सर देखें सर मुझे मारने से कुछ नहीं होगा आपकी बीवी चूर है कॉलर शोड़िए एंको बार पकाओ इन्हें सब्सक्राइए बाहर जाए बाह आपको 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 आपक सर मुझसे गलत ही हो गई प्लेज बुरा मत मनना सर ठोड़ो यार थोड़ी मदद कर दीजिए सर मेरे वाइब बहुत बढ़ी प्राइब आपकी शॉप पर यह अक्सर आते रहते हैं एक बार देखिए शायद पैचान जाओ मुझे नहीं बता देखिए ने सर चौकर चश्मा कराते हैं और मुझे नहीं पताया या उनकी है चतनी होगी हमेशा than बार देख लिए ने इतनी बला हुआ है बस ओख देख लिजे न है क्यों परेशन करें केंग करूँ अब यहां सरथ कुछ S2 करोंगा यहां से थोड़ा देख तो लिजिए कर दो कर दो कर दो कर दो यात्री गंड कृपिया ध्यान दे फोटोवर ब्रिज का ही स्तमाल करें सुस्ट कर दो यात्री गंड को करें ने गडिक सिन्तोंः आम झाल झाल तुम है और इस तुनिया को मैं कल दिखाऊंगे की मैं कौन हूँ कि यह कि बंदे बंदे दूटलारा है कर दोियर्न सेवाल यहां व्य्salvent क्योंदी हमार पाल kya अशाला हुष क्योंदी हुष कुवर पाल क्योश हुष हुष क्योंदी स्कारात्रात्राը झाल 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 जी भी आपको जाए आपको अचानक से मुघसम सफ कैसी हो गया है जाए जाए जब दो गया कि यहां पर क्या करियों देखा आपने सूरज फिर से बदेल गया पूरा आस्मान रैड हो गया था आपने देखा ना गर पर कोई भी नहीं है बाला का है दीदी क्या हूँ आपको आपके आखों का रंग हरा क्यों है बाला बाहर गया है तुम लोग मेरे साथ खेलोगे क्या क्या खेलेंगे दी पहेकने वाला गेम खेलते हैं बॉल ही नहीं है तो किसे फेक कर खेलेंगे अधिये उन्ड रहा है वेट यह वेट अधिया वेट झाल चूपक स्वाइब झाल जाल में झाल खुशा है चवस्त lifूप झाल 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 मेरे सामने मत बैठो तुम कौन हो तुम? मैं जानती हो तुम मुझे देख सकते हो चश्मा उतारो अपना तुम नहीं बताओगी तो मैं खुद जान लेता हूँ झाल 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 पहजाना में कौन हूँ? पर दूनिया कैसे शुरू ही पता है? शुरुआत में कुछ भी नहीं था इश्वर के अलबा इश्वर ने इस दुनिया को बनाने की सोची पहले रोशनी बनाई और रोशनी को दिन और राद दो फागों में बाढ़ दिया और दूसरे दिन आस्मान बनाया उसके बाद जानवर, पेड, बौधे जैसे कई जीव बनाए इतना सब बनाने के बाद भी इश्वर संतुष्ट नहीं हुए इसलिए सबसे बढ़कर अपनी क्छवी की भाती हाड, मास, हिर्दे डालकर एक पुरुष बनाया वो था आदम वो जहां रहने लगा वहां साथ जा जानवर भी रहते थे उसकी तनहाई को देखकर जैसे इश्वर ने उसे बनाया उसी तरह हाड, मास, हड़ी और हिर्दे मिलाकर एक इस्त्री को बनाया वो थी लिलित इस दुनिया की पहली इस्त्री जो काम उसे पसंथा सिर्फ वही करती थी, लिलित हमेशा सोतंतर रहती थी, उसकी आशाएं अद्भुत थी, जरूरते भी विचित्र थी हमेशा सोतंतर रहने का सोचती थी किसी से नियंतरित नहीं हो पाती हमेशा तनहा रहा करती थी इसलिए आदम के बताय कामों को वो इनकार कर देती थी इसलिए तोनों में जगड़े शुरू हो गए इश्वर ने दोनों को एक जैसा बनाया था तो फिर तुम्हारे बताय कामों को मैं क्यूं करूँ ये लिलित ने कहा दिन गुजरते गएं और जगड़े बढ़ते गएं एक समय पर इसने हिंसात्मक रूप ले लिया दोनों की गल्तियों को बताकर इश्वर ने दोनों के भी सुलह कराने की कोशिश की लेकिन लिलित ने मानने से इंकार कर दिया उनकी बात को नहीं माना इससे उने भी क्रोध आ गया और कहा अगर बात न मानोगी तो मैं तुम्हें शराब दे दूँगा कि तुम्हारे जितनी भी संताने पैदा होंगी वो सब मर जाएंगी उस समय शराब को गंभीरता से ना लेते हुए इश्वर को ही ठुकरा कर चली गई अपनी इक्षा से जीने लगी इश्वर एक स्त्री हमेशा एक मर्द का आधा बनकर ही रहेगी सोचकर आधम की आखरी मुख्य स्त्री को लेकर एक और स्त्री बनाई वो थी हववा सब को छोड़कर गई लिलित अपनी इक्षा से जीने लगी उस स्यात्रा में वो शैतान के पास जा पहुँची कुछ दिनों के बाद वो गर्वती हो गई लेकिन इश्वर के शराब के वज़े से उसकी संतान मरी हुई पैदा हुई उसके बाद भी सारी पैदा हुई संतान मरी ही पैदा हुई कई सालों बाद भी इश्वर ने उसको जो शराब दिया था वो बदला नहीं आखिर में लिलित पिना माँ बने ही मर गई एश्वर की करुणा आखिर तक उस पर पड़ी ही नहीं ये सब आप क्या बूल रहे हो लिलित इतिहास में ऐसा कुछ है ही नहीं इन सब पर मैं विश्वास कैसे करूँ उसकी वजायब हमसे ये कह रहे हैं कि इश्वर ने गलती की है हमसे ज्यादा आपकी आँखे सच्चा ही देख सकती हैं तो फिर आप ऐसी बातों को सुनकर सच कैसे मान सकते हैं अगर आप ही ऐसा बोलेंगे तो मुझे पता है आप सब इस पर भरोसा नहीं कर पाएंगे मैंने मैंने सब कुछ देखा है I have seen it जब उसने मुझे चुआ तब इस दुनिया की शुरुआत से अब तक जो कुछ भी हुआ हो सारी बाते मैंने देखी मनुष्य जीव जन्तु पशु पक्षी और तब जो ना दे मैंने सुना है कि इश्वर ने सबसे पहले उससे ही बनाया था कुछ पुस्तकों में उसके बारे में ऐसा लिखा है मैंने लिलित को देखा है उसके गुस्से को देखा है I have seen her father वह वापस आ चुकी है यह बात सबको पता चल जा इसलिए मुझे जिन्दा छोड़ा है अब तक उसका गुस्सा कम नहीं हुआ मानो उसकी आत्मा चल रही हो दूसरे खुश है भूस से देखा नहीं जाता उस खुशी को बरबाद करके भगवान से बदला लेने की कोशिश कर रही है इसलिए जो भी इस तरी करवती होती हो से पकड़ कर उन्हें परिशान करके हम सबी के साथ रह सकती हो उनके आस पास रहने वाले लोगों को अलग करके उनके शरीर में घुश कर बच्चे को मार देती है अभी तक उसने मारे सभी बच्चों को मैंने देखा कुछ जिद्धी आत्माय उसकी दुनिया में जगह ले लेती है अगर उस दुनिया में चले गया तो वो कौन है कहां पर थे ये सभी यादे भूल जाते हैं बस पिना याददाश्ट के आखिर तक वहीं रह जाते हैं पिरिया उस दुनिया से होकर आ चुकी है और फिर वहीं रह गई है बाकियों के तरह उसे भी कुछ याद नहीं है वो दुनिया एक सपने जैसी रखती है लेकिन सच है अभी पिरिया की आत्मा वहीं पर है उसकी मा के साथ भी यही हुआ था लेकिन प्रिया उसके बाद भी पैदा हो गई लेकिन अभी लिलित प्रिया के शरीर में ही है और उसका लक्षे है कि प्रिया के बेट में जो बच्चा पल रहा है उसे मार डाले प्रिया प्रेगनेंट नहीं है सर क्या प्रेगनेंट नहीं है वो प्रेगन्ट होई नहीं सकती क्योंकि वो खुद बहुत कॉंप्लिकेशन साथ पैदा हुई थी इसलिए उसके गर्ब ठीली में कोई प्राप्लम हो गई थी सर वो प्रेगन्ट नहीं हो सकती सर प्रिया के शरीर में क्यूं है वो जरूर किसी उद्देश के से यहां आई हुई है, उसके साबने हम लोग कुछ भी नहीं है, यहां के लोग उसका कुछ भी नहीं कर सकते, लेकिन यह कुपाय है, एक स्पेशल टीम है, अगर वो यहां आगई तो हम उसे रोख सकते हैं, सर, प्रिया, ऐसे नहीं जाने देंके बाला, अगर दुनिया में कुछ बुरा होता है तो, जरूर अच्छा भी होता है, इश्वर हमेशा हमारे साथ ही रहेंगा, जिस दिन उस पर लेली थावी हुई थी, उसे दिन से प्रिया मर चुकी है, हम लिलित को अगर भगा भी दे, तो प्रिया का शरीर ही मिलेगा, प्रिया करने के बाद प्रिया जरूर मिल जाएगी ऐसा विश्वास जगा है, लगता है जैसे इश्वर ने खोदी जवाब दिया हो, मैं वो महसूस कर सकता हूँ, इसे सास में रखने की ज़रूरत नहीं है, कोई बात नहीं सर, चाहे कोई भी भगवान बचा ले उससे क्या, सारे भगवान सही बात तो बताते हैं, हम जैसे प्रिध्वी बासियों को शिव, विश्णु, जीजस जैसे अलग-अलग दिखते हैं, लेकिन उपर से नीचे देखने पर हम सब एक ही तो दिखते हैं, मैंने कुछ गलत कहा क्या सर, हां, ने, ने, कुछ ने, हम प्रे कर रहे थें, और तुम उसी भी चा गया, ठीक है, मैं बाहर बेट करता हूँ, आप प्रे खतम करके आ जाईए, प्रे करता है, मैं बाहर चाइबे हैं, जय हुआ प्रे करता हैं, हुआ हुआ है डालो. तरो? क्या हुआ? हाँ मजे ह좌ते है नहीं हाँ नहीं, चुछ पह नहीं हाह, तरस दन्य सरोप है प्राइफ बन्यATHAN किन्वेek होसम लेंग हमें रह एक प् गरीció हमें你要 हम झाले रहे पुरे पुरे अगो रहा है अरो अरो जादी इसने दिखते अरो थे विए आरा आमे उपर चलना होगा, जल्दी आओ ओस जल्दी आओ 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 वीट अपस्टार वाल जल्दी आओ अरो आओ आओ अरो आओ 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 उपनी आओ आओ प्रॉट यॉचकत वाली आओ I shall recite the prayer of protection. Peter, you will recite the New Testament Psalms passage, and John, be ready with the pipe and holy water, and make sure to load the pistol. Oh, my God. बाढ़ बाढ़ में तुमैं तूच सब्साब करें जब आड्त घरल ये लिएरान्स नख पुम आड़ एफ, व्हुम आ डुड़ एफ फिर इसली भी था है सार यह लोह प्रिया को बचा नहींगे न सर यह तो भर्वाने चाहत है इसली में रिख्या होका तुम्हें क्या लगता इस से मुझे रोका जा सकता है? मैं तुम्हारे भगवान से पहले पैदा हुई थी जा है? बाल, एक है क्या हो रहा है स्वाट है? बुलियन क्या है? Salomon, वेर इस से! स्वाल.. Karl, विसाइड यो सर, सर क्या हो रहा है सर करके अचे कि एनकार से लिख इसके रखा जाशना करे ठा Turkish talks यिया आपार, जिए कि इसके हमाओर थकिती कि कीbelा से लिद TaxClendon कि प्रिया उसी दिन मर चुके थी कि उस जगह से बाहर निकाल कर नहीं ला सकते हैं एक भाला मेरी पासे हम यहां रह कर इसके नहीं कर सकते हैं आओ बाला बाहर चाले कि पिलओ कि पिलओ कि पिलओ कि आओ अब आओ कि आपला से हाँ उसका शरीर जब तक है तब तक वह जहीं रहेगी इसलिए परिया के शरीर को खात्म कर दो हम उसे भागा सकते हैं विल फिनिश मुझे तुम्हें उसी दिन मार देना चाहिए था पर मैंने जिन्दा छोड़ दिया जिन्दा छोड़ दिया तो उसनी मार दिया होता ना किस दो रोकता तुम्हें है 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 आम रेडी आम रेडी तो डाइ हम तुम्हें देखका डर्ग ऐसा सोच रही हो क्या और खुन रोकने के लिए ही ऊपर आया था लेले आम चैलेंजिंग यू इफ यू हैब कर दो आपको अधाय तो मेरी प्रिया के शरीर में खुसकरिया समत करो तुम चाहा से आयो हो महां चली जाओ आज के ही दिन का तो मुझे इंतजार था उसने कहा था कि तुम्हें ना चुण मैं अपने हाथों से ही तुम्हें हुँ हुँ सेच्छी मामत उस दिन बहुत से बादल हो गए थे जैसे बारिश होने वाली हो लेकिन बारिश नहीं हुई बस हवा चल रही थी और तब कुछ तो मेरे उपर गिरा था अगर मूँ नहीं गिरता तो मैं तुमें देख भी नहीं पता गौर से देखा तो तुम खड़ी दिखी मैं एक मिनिट के लिए ऐसे ही खड़ा रहा पहली नजर का प्यार तब तक मुझे उस पर भरुसा ही नहीं था तुमसे पहले भी मिलकर बात कर चुका हूँ ऐसा तुमसे मिलने के लिए मैं दौड़ता हुआ चलाओया तुम्हे देखने के चकर में मैं उपर चड़ाया कैसे एक लड़की को देखते ही मैं प्यार का इजहार कर दूँ मेरी एक आशा थी कि तुम्हें भी तब वैसा ही लगाओगा मैंने वापस जाने के बारे में सोचा लेकिन मैं चाहने ही पाया बस तुमसे मिलने की चहत थी मेरी सिंदगी में शुरू हुई एक नहीं कहानी बाला मेरी सिंदगी का मतलब कहां थे इतने दिन हजारों जनम हाजर है मेरे तुम्हारे लिए मुझे तुम्हारी आँखों में दिखा था मुझे से मिलकर तुम्हे भी ऐसा ही लगा है तुम्हारी आँखों में मैंने खुद को देखा अपने भविश्य को देखा हजारों सूरजों जैसे उन्हें बाने की मुझे चाहत थी मुझे तुम्हें चूने का मन किया तुमने खुदी अपना हाथ बढ़ाया जब ऐसे दोजाने मिली हुई हो तुट की शक्ति बहुत स्यादा होती है उसे आपने के कुछिश मत करना झाल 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 झा हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है पन्रोफ्प्ट्र। झाल झाल बाला? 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 प्रिया प्रिया बच्छ नहींर चक्कर आगया ठीक हो मैं सर यह सब क्या हुआ था सर वह अब भी यहीं है क्या सर कुछ तो बोली है ना सर कि तुम प्रेगनेंट हो है अब क्या कह रहे हो कि तुम्हारी वाइफ प्रेगनेंट है हाँ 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 मैं प्रेगनेंट नहीं हो सकती है मुझे एक रोश्णी दिखाई दी थी कानों में कुछ आवाज आई थी कैसी आवास मेरे बच्चे को अपनी तरह बनाना वो किसकी आवास थी यह मैं समस्ता हूं तुम जान गए होगे गुस्ति अपने पुत्र को पालने के लिए तुम दोनों को चुना है तो फिर वो इस बच्चे को मारने यहाँ आई थी एश्वर से बदला लेने के लिए उसने ऐसा सब किया हाँ बाला जो भी हुआ वो तुम से हमसे हम सबसे बहुत परे है हमसे सह नहीं सकते इस दुनिया को एक बदलाव की जरूरत है और यही बच्चे उसका बदलाव है बाला तुम दोनों चुनकर आये हो यह बात तुम्हारे समसे परे हो सकती है लेकिन धीरे धीरे तुम समझा होगे कर दो कर दो कर दो कर दो कि इस दुनिया ने तुम्हें वापस मिला दिया वर्ना तुम अपनी पत्नी को बच्चाने के लिए मुझे ढूंडते वे नहीं आते हैं इस अल्ट दिसाइन पाले है दिसे अल्य प्यक्ट अगर किसी काम का अचाम देना है तो वो काम खुद करो करो